छोटा सा दिल मेरा ठुमक ठुमक नाचता, क्योंकि बाचा है, क्योंकि बाचा है।
नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। तो बहुत दिन के बाद फिर आज का नया ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो आज हमने घूमने के लिए इधर आया था, तो मैंने सोचा कि एक ट्राइबल विलेज का कुछ ट्राइबल विलेज का कुछ सीन आप सबको दिखा दें। तो चलेंगे इस पहाड़ के ऊपर, जो पहाड़ मेरे पीछे तरफ दिख रहा है ना, इसके किनारे एक गांव है, तो उसी गांव पे हम चलेंगे और दिखाएंगे कि ट्राइबल लाइफ कैसे होता है। और आज तो मंगलवार है, तो आज लगभग यहाँ से आठ किलोमीटर दूर हटिया लगता है, हाट लगता है। तो पता नहीं लोग वहाँ चले गए हैं ना क्या। अगर कोई है गांव में तो हम आप सबको दिखाएंगे कि वहाँ कैसे लोग जीते हैं, खेती बाड़ी कैसे होता है, और समझने का कोशिश करते हैं कि पहाड़ के किनारे का जीवन किस तरह से होता है, कैसे गुजर बसर करते हैं लोग। तो चले हम लोग चलते हैं। और बहुत ही अच्छा नज़ारा है यहाँ का, आप लोग को दिखा दें हम चारों बगल से। ये देखिए बहुत अच्छा नज़ारा है। और ऐसे तो हमने नदी पार कर लिया है, एक नदी भी पड़ता है बीच में, तो हम नदी नहीं दिखा पाए आप लोग को। तो इधर चलते हैं गांव की तरफ और दिखाते हैं कितना ऊपर है, अब गांव कैसे जाना है। अब देखिए कोई सड़क नहीं है यहाँ से, खेत होकर के ही गांव जाना है। ऐसे मैदान है, अभी अब जहाँ हम खड़े हैं यहाँ मैदान है। और देखिए मेरा गाड़ी है यहाँ और मेरा भाई है साथ में, तो हम दोनों मिलकर के चढ़ेंगे पहाड़ और देखेंगे कितनी कठिनाई होती है पहाड़ चढ़ने में। ज़्यादा ऊपर नहीं चढ़ना है, बस पहाड़ के किनारे ही है गांव। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए चारों तरफ से जंगल है और इस जंगल के बीच में से रास्ता जाता है। बस ऐसे पैदल आने जाने के लिए रास्ता है, ऐसे गाड़ी आना जाना थोड़ा दिक्कत है। तो आदत हो गया यहाँ के लोग का कि लोग गाड़ी भी ऊपर चढ़ा लेते हैं, और मैं भी कोशिश करता हूँ इस जंगल से होकर के गाड़ी चढ़ाने का। ये देखिए थोड़ा ज़्यादा वीडियो सेक कर रहा होगा, क्या कि बहुत उबड़ कबड़ और उखड़ा हुआ पत्थर है, तो जाना थोड़ा मुश्किल है। और यहाँ छोटा सा मैदान जैसा लग रहा है, कुछ खेत बना हुआ है। और ये ट्रैक्टर आता जाता होगा हमको लगता है। वैसे ट्रैक्टर का जो टायर का निशान है वो दिख रहा है। और इस तरीके से ये देखिए नज़ारा तो बहुत अच्छा है, और थोड़ा रास्ता ख़राब है तो आने जाने में थोड़ा दिक्कत तो होगा ही। और पता नहीं बरसात के दिन में लोग कैसे आते जाते हैं यहाँ, तो अगर पानी पड़े तो चप्पल भी पहनने लायक नहीं रह जाएगा, इतना कीचड़ हो सकता है।
देखिए पहुंच गए हैं। और लोग कहते हैं ना कि जंगल या पहाड़ के आसपास का जीवन बहुत आसान होता है, ऐसा नहीं है दोस्तों। यहाँ पानी का अभाव हमेशा बना रहता है। और पहाड़ के ऊपर में कोई कुआं या तालाब नहीं मिलेगा। पहाड़ के नीचे अगर कोई झरना है तो ठीक है। तो पता करेंगे आज कि यहाँ के लोग कैसे जीवन यापन करते हैं, पानी कहाँ से लेते हैं। तो चलिए बने रहिए, चलते हैं आगे। तो फिलहाल दोस्तों आ गए हैं इस गांव में और देखिए भाई साहब बहुत खुशी से बगल में आ रहे हैं। और मैंने आप सबको पहले मेरा वीडियो में दिखाया है कि जब भी मैं कहीं जाता हूँ और इस तरह से वीडियो रिकॉर्ड करके लाता हूँ तो मेरे अगल बगल बहुत सारे भीड़ जमा हो जाते हैं। अच्छी बात है। और ट्राइबल का जो भी आदिम जनजाति है उन सब का वीडियो भी मेरे चैनल में ज़्यादा मिलते हैं। तो आज भी एक पहाड़िया गाँव है, यहीं पे आए हुए हैं और मेरे दोस्त लोग देखिए बहुत सारे हैं और कितने खुश हो रहे हैं ये हमको देख करके। तो थोड़ा सा वीडियो पॉज करेंगे और इसका सेटअप थोड़ा सही कर लेते हैं, मेरा अपना जो कैमरा का है और जो माइक का है। इसके बाद ये लोग से फिर मज़े करेंगे, ये लोग से पूछेंगे, ये लोग से बात करेंगे और पूछेंगे कि ये लोग जीवन यापन कैसे करते हैं। और हमको तो नहीं लगता कि यहाँ धान का खेती होता है। और कितने छोटे छोटे बच्चे हैं देखिए। अगल बगल कहीं दुकान है क्या भाई?
हाँ दुकान है।
दुकान है। तो ये सब बच्चे को पहले बिस्कुट चॉकलेट वगैरह खिलाते हैं, इसके बाद बात करेंगे। अगला वीडियो मैंने इससे पहले जो वीडियो मेरा बना था मैंने दिखाया था कि बच्चा लोग को वो लोग जब हम गए तो वो लोग बोले कि भैया हम लोग को चॉकलेट खिला दीजिए। तो वहाँ था ऐसा कि वहाँ कोई दुकान नहीं था तो मैंने खिला नहीं पाया था। तो ये लोग को हम चॉकलेट वगैरह खिलाएंगे। तो कोई भाई है जो हमको दुकान दिखाए, एक भाई साहब है वो बोल रहे हैं कि दुकान दिखाएंगे, चलिए देख लेते हैं। छोटा सा गांव है, यहाँ ज़्यादा घर है नहीं। लगभग कितने घर हैं यहाँ?
पच्चीस।
बोलने का तो पच्चीस बोल रहे हैं, लेकिन हमको नहीं लगता कि पच्चीस घर है। अब अगल बगल सब घर तो दिख ही जाता है। चलिए हम पहले चॉकलेट खिलाते हैं इस सबको। चलो देखते हैं दुकान कैसा। पहाड़ के ऊपर वाला दुकान हमको लगता है अच्छा ही होगा। देख लीजिए उधर पहाड़ है, ठीक है चलिए। और जो भाई साहब दुकान लगाए उसका भी एक दो रुपया बेनिफिट हो जाएगा। चल भाई चल, चलो आओ।
इधर दुकान नहीं है तो चल उधर ही चलते हैं, अच्छी बात है। और यहाँ से और एक टोला मिलता है जो वहाँ जाने का भी हमको मौका लगा, लोग कहते हैं वहाँ दुकान है, तो चलते हैं भाई के साथ वहीं पे। चलो कौन कौन आगे आगे जाएगा, कैमरा घुमा लेते हैं तब तक।
चल चल रे।
देखिए सब भाई आगे आगे जा रहे हैं, हम लोग दुकान की ओर जा रहे हैं, दुकान, और मैं पीछे पीछे हूँ। और ये मेरा भाई और हम आगे निकल गए, तो हम दोनों को पीछे छोड़ दिए हैं। अब देखिए ये मेरा भाई है और मैं जा रहे हैं हम रास्ते में। और ये पहाड़ वाला रास्ता है, बहुत ज़्यादा पत्थर वाला रास्ता। और ये लोग का आदत हो गया है यहाँ घूमना फिरना अच्छा लगता है, लेकिन जो शहर से है और जो मैदानी इलाका से उनके लिए थोड़ा सा कठिनाई है। अब देखिए इस इधर देखिए ये पूरा पहाड़ है, बहुत ऊपर पहाड़ है, कैमरा पूरा दिख नहीं रहा। और चलते हैं आगे और क्या क्या है। तो हम लोग दुकान पहुंच चुके हैं। ये मेरे भाई लोग हैं, ये लोग हमको दुकान में लेके आए हैं। और पहले यहाँ कुछ चॉकलेट वगैरह खिलाते हैं भाई सबको, इसके बाद ये लोग हमको पूरा गांव दिखाएंगे, गांव में क्या क्या है, और देखेंगे हम लोग साथ में बने रहिएगा, ठीक है। तो पहले चॉकलेट ले लेते हैं, आओ। तो हम लोग चॉकलेट ले लिए हैं। अब भाई साहब दिखाइए कितना सारा चॉकलेट हो गया, दिखाइए कितना है, इतना सारा चॉकलेट हो गया। तो बहन को पेमेंट कर देते हैं। कितना हो रहा है आपका? पचास रुपया ना, लीजिए ये लीजिए। तो बहन को पेमेंट दे दिए हैं। तो हम लोग ने दुकान गया था और दुकान से अभी भी वापस आए, और जो भाई साहब हैं उधर खड़े हैं, वो बच्चे लोग को चॉकलेट बांट रहे हैं। बस यहाँ छोटा सा दुकान था और ज़्यादा कुछ सामान था नहीं, वही चॉकलेट बिस्कुट वगैरह था। तो कुछ चॉकलेट हम लोग ने लेकर के आया और देखिए भाई साहब बांट रहे चॉकलेट बच्चे लोग को, और बहुत खुश हो रहे हैं बच्चे, देख लीजिए।
जोड़ा जोड़ा
अब बांटने वाला के लिए कुछ बचा कि नहीं भाई? तो बांट, ओ अच्छा, भाई बोलते हैं बहुत ढेर बचा हुआ है, वो अपने लिए भी बचा के रखे हैं।
नहीं इतना बचा देख, बहुत देर बचा है।
तो चलिए बहुत अच्छी बात है। और अभी हम थोड़ा सा इन सब छोटे छोटे बच्चे, मैं जहाँ भी जाता हूँ इस तरह का वीडियो जब बनाता हूँ तो मुझे बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं और बच्चा से मैं हमेशा बात करता हूँ। तो चलिए आज छोटे छोटे बच्चे हैं, बात करेंगे इनसे। आओ, कोई गाना गाने जानता है? हमको छोटा छोटा बच्चा अच्छा लगता है,
हिंदी बहुत आती है लोग, हिंदी गाना हिंदी चमे पाड़े ए चॉकलेट में।
<laughs> हमको कुछ नहीं समझ में आता। आओ मेरे पास आ, इधर इधर आ, इधर आ।
गाना गाएगी हिंदी ना हिंदी ना
और दोस्तों आप लोग वीडियो जो देख रहे हैं, हो सकता है किसी को भाषा समझ में नहीं आए तो हमको माफ़ कीजिएगा। आ, हम लोग का एरिया में ये जो भाई साहब हैं, ये लोग का जनसंख्या बहुत ही कम है और ये अपना भाषा बोलते हैं जिसको पहाड़िया भाषा बोलते हैं। और मैं हमेशा से कोशिश करता हूँ, जब भी कि कहीं भी जाता हूँ तो मैं यही कोशिश करता हूँ कि कम से कम ये लोग का जो कास्ट है ये आदिम जनजाति में से है, तो इनका भी कुछ वीडियो हम लोग को इंटरनेट पे मिल जाए। तो मैं जब भी जाता हूँ, हम हमारा ज़्यादा वीडियो अदर कास्ट के साथ नहीं देखिएगा, मैं यही लोग का कास्ट में से वीडियो बनाता हूँ। और मुझे अच्छा लगता है कि ये जो छोटे छोटे बच्चे हैं ये लोग बहुत अच्छे बिहेव करते हैं, बहुत अच्छा व्यवहार है इनका, ये डरते नहीं किसी, बहुत निडर होते हैं। अब देखिए इनसे हम पूछते हैं, ठीक है, ये अपना नाम बताएंगे। क्या नाम है बेटा?
नमिता
जसमी।
क्या?
जसमी।
रश्मि। आपका क्या नाम है?
प्रिया।
प्रिया। पूरा नाम बता, प्रिया क्या?
पहाड़ी ना
पढ़नी।
अच्छा, प्रिया पहाड़ीन। कैमरा थोड़ा नज़दीक कर देते हैं ताकि बच्चा लोग का चेहरा भी दिख जाए इधर से, ठीक है। हाँ, आपका नाम क्या है?
ललता।
क्या?
ललता।
और कौन सा क्लास में पढ़ते हो?
हाँ, केजी।
हिंदी आता है? बहुत अच्छी बात है। इसको इसको पूछते हैं, ये तो ड्रेस में ही है, हमको इसी से पता चला कि ये पढ़ती है। क्या नाम है बेटा?
मिश्रा।
निशा। पूरा नाम बताओ।
पहाड़ी ना निशा
पढ़नी।
ठीक है, निशा पहाड़ीन। कौन सा क्लास में?
नया पूरा
दूसरा।
दूसरा। आपका?
रीना।
रीना क्या?
रीना पढ़नी।
रीना पहाड़ीन। कौन सा क्लास में?
पहाड़ी मो
दूसरा।
है?
दूसरा।
दूसरा क्लास। आपका क्या नाम है?
सुरजी।
सुरजी।
पहाड़नी।
पहाड़ी नानो ला
पहाड़नी।
बहुत अच्छा। आपका?
ज्योति पहाड़नी।
ज्योति पहाड़ी। आपका बाबू क्या नाम है?
बाबू ना
नाम बताओ।
बाबू।
बाबू।
पहाड़ी ना
बाबू क्या?
बाबू पहाड़िया।
बाबू पहाड़िया। बहुत क्यूट बच्चा है, दुकान में सबसे पहले यही पहुंचा था। हाँ? इसका आपका क्या नाम है?
अगस्ती।
पूरा नाम बताओ।
अगस्ती पहाड़िया ना रे। अगस्ती पहाड़िया।
बहुत अच्छा। इधर है एक, आप नीचे उतरिए पहले।
रेनु
आ!
रेनु पढ़ना
क्या नाम है?
रेनु पढ़नी।
रेनू पहाड़ी। बहुत सारे। और उधर भी है। ये मेरा भाई साहब सबसे पहले यही मिला था यहाँ पे आकर के। नाम बताओ।
बबलू पहाड़िया।
बबलू पहाड़िया। सब एक ही स्कूल में पढ़ते हैं क्या आप लोग? एक ही स्कूल में? कोई गाना सुनाएगा?
सब मिल के गाना गाएगा, स्कूल में गाता है वही गाना सुनाएगा, ठीक है। तो ये माइक हम दे देते हैं, ठीक है। नहीं, इसका यहीं पे पिन कर देते हैं। कौन गाएगी? यही यही गाएगी ना। चलो अब गाना गाओ, इसमें रिकॉर्ड हो जाएगा।
एक गुटरी पड़ा
हम यहाँ बैठते हैं, चलो चलो गाना गाओ।
मेरा टुमुक टुमुक नाचरदा, छोटा सा दिल मेरा टुमुक टुमुक नाचरदा, छोटा चाहे क्योंकि बचा है, हम सबसे उठाता है, हम सब हम सबसे बोझ उठाता है। छोटा सा दिल मेरा टुमुक टुमुक नाचता, छोटा सा दिल मेरा टुमुक टुमुक नाचता, क्योंकि बाचा है, क्योंकि बाचा है, हम सबसे बोझ उठाता है, हम सबसे बोझ उठाता है।
हो गया, बहुत अच्छा। ये सब ने मालतो में सुनाएगी क्या? अपना भाषा में सुना, हमको समझ में नहीं आएगा, लेकिन आप लोग सुनाएंगे तो बहुत हमको समझ में आएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग देखते हैं वीडियो, ठीक है। चल सुना।
मेजिया मेरे मेजिया हवेली ना मेजिया गोसाना बा पेकले ओ मेजिया मेरे ओ मेजिया हवेली नो मेजिया गोसाना बा हयानो मेजिया याबानो मेजिया निंगे नेगे मेजिया गोसाना बा आया आया मेजिया नो मेजिया हवेली नो मेजिया गोसाना बा कनो मेजिया नो मेजिया हवेली नो मेजिया गोसाना बा आया नो मेजिया याबानो मेजिया निंगे नेगे मेजिया गोसाना बा।
बहुत अच्छा, ठीक है। बहुत समय भी हो गया और ऐसे हम बच्चे लोग से मिल करके, और विशेषकर मैं जब भी आता हूँ इस तरह का गांव से, ट्राइबल विलेज से, और इस तरह के छोटे छोटे बच्चे हमें मिल जाते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है बच्चों से मिल करके। और, और बाद में फिर से हम आएंगे, तो आज तो हमको जाना होगा ना।